नमस्कार, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है और आज की वीडियो में बताएंगे कि FL Studio 21 के FLP Project को आप कैसे Save करोगे। तो Save करने का सही तरीका आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। जैसे कि ये FLP Project जो कि मैंने FL Studio 21 के अंदर बनाया हूँ और इसके FLP Project को हम Save करने वाले हैं, जिससे बाद में भी हम इसको ओपन कर सकें या फिर किसी को भेजें तो वो बंदा इस FLP Project को ओपन कर सके विद सैम्पल्स के साथ में। तो जैसे कि ये FLP Project है, अब इसके इसको Save करना है तो Save करने के लिए क्या करना पड़ेगा, आपको फाइल के ऊपर आना है। फाइल के ऊपर आने के बाद में आपको यहाँ पे दिख जाएगा एक्सपोर्ट का ऑप्शन और यहाँ पे सबसे नीचे आना है जहाँ पे लिख के आ जाएगा प्रोजेक्ट डाटा फाइल्स, इसके ऊपर आप क्लिक कर दीजिएगा। क्लिक करने के बाद में आप इसको किसी भी ड्राइव के अंदर डाल सकते हो। जैसे कि हम इसको डेस्कटॉप के ऊपर डालना चाहते हैं और यहाँ से सेलेक्ट फोल्डर करने के लिए बोल रहा है, तो हम क्या करेंगे, एक कोई भी फोल्डर यहाँ से खोल लेंगे। जैसे कि FLP Project का फोल्डर है, हम आपको राइट क्लिक करके दिखा देते हैं कि इसके अंदर अभी कोई भी सैम्पल्स नहीं पड़ा हुआ है। ये देख सकते हैं कोई भी सैम्पल्स नहीं पड़ा हुआ है और यहाँ पे देख सकते हैं ये फोल्डर था और इसके अंदर खोल के आपको दिखा सकते हैं कोई भी सैम्पल्स नहीं है। तो अब क्या करना है, आपको यहाँ पे फाइल के ऊपर आना है, एक्सपोर्ट के ऊपर आना है और प्रोजेक्ट डाटा के ऊपर चले जाना है और यहाँ से FLP Project select कर देना है फोल्डर और सिलेक्ट फोल्डर के ऊपर क्लिक कर देना है। अब इससे क्या होगा, जो इसके अंदर का सारा जो भी सैम्पल्स है, यानी कि वोकल है, मिडी है और जो इसके अंदर सैम्पल्स जैसे kick, snare, claps, hi hat, effect, bass effect, ये सारा जो सैम्पल्स है वो उस फोल्डर के अंदर सबसे पहले एक्सपोर्ट हो चुका है। तो चलिए हम आपको दिखा देते हैं। ये रहा, ये सारा चीज़ यहाँ पे आ चुका है कुछ इस तरीके से। जो जो चीज़ यूज हुआ है, जो भी सैम्पल्स यूज हुआ है वो सारा आ जाएगा। सेकंड आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है फाइल के ऊपर फिर से और आपको सेव एज के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। सेव एज के ऊपर क्लिक करने के बाद में अब आपको आना है, यहाँ पे देख सकते हैं FLP Project, आपको इसके ऊपर डबल क्लिक करना है। डबल क्लिक करने के बाद में यहाँ पे चाहो तो आप नाम डाल सकते हो या तो जैसा है वैसा रखिए, फिर यहाँ पे Save के ऊपर क्लिक कर दीजिए। Save हो चुका है, यानी कि जो अभी आपका FLP Project था वो Save हो चुका है। आप यहाँ से क्लिक करके एक्सिट कर दीजिए, इसको आप कट कर दीजिए, इसका कोई काम नहीं। अब यहाँ से आप इसको ओपन करके आप देख सकते हैं, ये देख सकते हैं आपका FLP Project यहाँ पे आ चुका है। अब इसको अगर आपको ओपन करना है या फिर किसी को भी देते हो और अगर वो बंदा ओपन करता है तो यहाँ से वो डायरेक्ट इसको फिर से ओपन कर सकता है। जैसे कि मैंने यहाँ पे ओपन किया इस FLP Project को, तो ये ओपन, ओपन हो जाएगा हमारा FL Studio 21 के अंदर।
तो यहाँ पे देख सकते हो ओपन हो रहा है, जितना भी सैम्पल्स था वो सारा चीज़ आ जाएगा और आपका अच्छे तरीके से जो भी आपका FLP Project है जो आपने बनाया है और उसको आप दोबारा से उसके ऊपर काम करना चाहते हो तो इस तरह से उसके सैम्पल्स के साथ में उसके FLP Project को आप Save कर सकते हो। बहुत सारे लोग करते क्या है कि सिर्फ FLP Project ही Save करते हैं, जिससे क्या होता है, मान लीजिए सैम्पल्स अगर वो यूज किए हैं किसी भी फोल्डर से, अगर वो फोल्डर डिलीट हो गया तो क्या होगा कि यहाँ पे मिसिंग फाइल बताता है कभी-कभी, ये चीज़ हो जाता है। तो वो क्या करते हैं बंदे, सिर्फ इसके FLP Project को Save करते हैं, यहाँ से यहाँ पे गए और उसका नाम डाल दिया, सिर्फ FLP को ही Save कर देते हैं। लेकिन यहाँ से जब आप जाइएगा और ये वाला डाटा यूज करोगे इस तरह से तो सारा सैम्पल्स भी जाएगा उसके अंदर, और उसके बाद में सेव एज करके इसके FLP को भी Save कर देना। और कभी भी इसको खोलिएगा मिसिंग डाटा नहीं बताएगा, मिसिंग सैम्पल्स नहीं बताएगा और आपका अच्छे तरीके से जो भी आपका FLP Project होगा वो Save हो जाएगा। तो इस तरह से आप Save कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा।